नमस्कार आप सभी का एगेंस्ट कफसर 99 में बहुत बहुत स्वागत है आज हम लोग जानेंगे यदि कोट के शिविल कोट के जीला न्याले के लोग सुचना पुदाधिकारी द्वारा RTI Act का पालन नहीं किया जाता है और इस संबंद में आपने यदि सुचना आयोग में शिकायत बाद दायर किया है तो अपने शिकायत बाद में किस प्रकार आप अपना परतिवेदन अपना पक्ष रखते हुए देंगे इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे चलिए जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किये हैं वो अबस सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबा कर आल पर भी अबस क्लिक कर लें जिससे इस तरह के उप्योगी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास महुँचे तथा इसे एक लाइक करेंगे तथा इसे इतना सेर करेंगे कि हर भारतिय को इसकी जानकारी आसानी से हो सके कि कोट भी आर्टियाई एक्ट के दायरे में है और कोट के लोग सुचना पताधिकारी द्वारा यदि आर्टियाई एक्ट का पालर नहीं किया जाता है तो उसके खिलाब बेयाब राज सूचना आयोग में सिकायत बात दायर कर सकते हैं चलिए मैंने एक सिभिल कोट के लोग सूचना अपदाधिकारी के खिलाब एक सिकायत बात दायर किया है जिसकी सुनवाई होने वाली है उसमें मैंने अपना परतिवेदन दिया है आप लोग भी किस प्रकारपरती वेदन लिखेंगे जिससे दोसी पर कारवाई हो शके सत्यमेव जैते सेवा में स्रीमान राज सूचना आयुक्त पीसी चोधरी है एक विहार में उन्हीं के कोट में मेरी सुनवाई है सूचना भवन पटना पंद्र विसेवाद संख्या सी 551 अबलिक 2020 के दिनांक 512 बाइस को अपराहन में अपना सुनवाई में अपना पक्ष रखते वी परतिवेदन देने के शंबंद में यह मेरा नाम और पुरा पता है सिकायत करता मैं खुद हूँ बनाम लोग सुचना अपदादिकारी सिविल कोर्ट मदेपुरा पीन काड इतना है यह परतिवादी है महाशाय सौविने निवेदन पुर्वक काना चाता हूँ कि पहला मैंने सुचना अधिकार अधिनियम के तह दिनांक 25 दस 2020 से हस्ता अक्षरित आवेदन प्रपत्र को रेइस्टर डाक संख्या इतना से प्रेशित किया था दूसरा ततकालिन लोग सुचना अपदादिकारी द्वारा मेरे आर्टियाई आवेदन को लेने से इनकार कर दिया गया इस संबंद में मैं यह सिकायतवाद दायर किया हूँ तीसरा मुझे दिनांक 28 11 2020 को संबंदित कारियाले से मेरे मुबाइल नंबर इतना पर मुबाइल नंबर इतना से कॉल कर पूछा जा रहा था कि आपने आर्टियाई लगाई है लेकिन जब मैं कॉल कर इसी मुबाइल पर पूछा कि ततकाली लोग सूचना पदाधिकारी कौन साथे तो मुझे उनका नाम नहीं बताया गया ऐसे स्थिती में ततकाली लोग सूचना पदाधिकारी या अन्य दोसी पदाधिकारी या अन्य करमचारी कौन है इस संबंद में लोग सुचना पदादिकारी या प्रथम अपिली पदादिकार ही बता सकते हैं मैंने ततकालिन लोग सुचना पदादिकारी की शिकायत किया है जिसका पता सिविल कोर्ट मदेपुरा इनकोर्ड इतना ही है चोथा ऐसे इस्तिती में RTI X 2005 का पालन न करने वाले दोसी लोग सुचना पदादिकारी या करमचारी पर धारा बीस एक बीस तो के तहत कारवाई करते हुए मुझे दिव्यान को न्याय दिला आजाए इसके लिए मैं सदा आभारी बना रहूंगा अपना हस्ताक्षर मुबाइल इमेल जो भी हो दे सकते हैं जो सगलंग करेंगे वो आप अनुलगनक में जो भी करना चाते हैं वो लिख देंगे जितने भी कुल पेज होंगे अनुलगनक में वो अवश्री दे देंगे मैंने इसके साथ साथ पेज संलंग किया है वो इसकी सुची मैंने बना कर दे दी है तो इस प्रकार यदि किसी भी कोट या किसी भी PIO द्वारा आपके हावेदन को लोटा दिया जाता है लेने से इंकार किया जाता है तो आप राज सूचना आयोग या केंद्री सूचना आयोग में शिकायत बाद दार कर सकते हैं यह मेरा पत्र था देखें आप लोग इसे ही मिली भगत से अपुन पता काड़िया लेने से इंकार किया वापस करके यह लोटा दिया गया था लगाए थी इनके द्वारा आटियाई एक्ट का पालन नहीं किया इसी के खिलाप मैंने सिकायत बाद दार किया है उसी का मैंने परतिवेदन आप लोगों को दिखाया कि अपना परतिवेदन अपने सिकायत बाद में किस प्रकार लिक कर सूचना आयोग को प्रिशित कर सकते हैं और उस पर आपने सुनवाई कर सकते हैं आसा है आप लोग अच्छी तरह समझ गए होंगे इस वीडियो को देखने के लिए आपको तहे दिल से धन्यवाग तथा इस चैनल को अबस सपोर्ट करेंगे मुझे आसा है जिससे आ आप भी ब्रस्टाचार के खिलाब लड़ने में मेरा सहयोग कर सकें तथा आप लोग भी ब्रस्टाचार के खिलाब आटियाई का प्रियोग अवश्रिक करें जैहिन